हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप अपने इम्यून सिस्टम को जम से लड़ने के लिए इंक्रीज कर सकते हैं दुनिया में हर व्यक्ति स्वस्त और बिमारियों से दूर रहना चाहता है क्या आप जानते हैं कि प्रतिरक्षा प्रणाली बिमारी पैदा करने वाले रोगाणों से लड़ने में शहायक है और ये आपको बिमार पढ़ने से बचाती है इसलिए जरूरी है कि आपकी बॉड़ी की इमुनिटी पावर यानि की रोग प्रतिरोधक शम्ता अच्छी हो ताकि आप कई तरह की बिमारियों के हमले से बचे रहें हेल्थी इम्यून सिस्टम लोगों की आहार, नींद, वयाम और जीवन शयली की कई पहलों पर निर्भर करता है हाला कि हेल्थी भोजन आपकी प्रतिरक्षा प्रनाली के निर्मान और मजबूती देने में महत्वकुन भूमी का निभाता है एक मजबूत रच्छा तंत्र जो संक्रमन सुच्व जीवों के खिलाफ काम करे, वो स्वस्थ आहार के माध्यम से आपके शरीर को दी जाने वाली दैनिक पोशन पर निर्भर करता है कुछ खास पदार्थ में इम्मुनिटी पावर बढ़ाने के विशेश गुण होते हैं जो रोगों के प्रतिरोधक के निर्मान के बारे में बताते हैं आज मैं आपको ऐसे ही कुछ खाद पदार्थों के बारे में बताऊंगी जिसे आप अपनी रोज की खाने में शामल कर अपनी रोग प्रतिरोदक्षमता को बढ़ा सकते हैं पहला दही अपने खाने में दही को शामल करना आपके स्वास्त के लिए फाइदे मन्द है ये एक स्वस्त वैक्टिरिया की शुरेनी में आता है जो बहुत से रोगानों को आथ के आसपास हमला करने से रोगते हैं इसके प्रोबैयोटिक के रोग में भी जाना जाता है और ये पाचन में भी मदद करता है दो लहसन ये एक लोग प्रिये सुपर फूड है जो आम दोर पर हर घर में इस्तिमाल किया जाता है लैसन शरीर की रोग प्रतिरोदक शमता को बढ़ाने में कारगर है इसमें एंटी वैक्टिरिया और एंटी ऑक्सिडन गुण मौजूद होते हैं जो बहुत सारे वैक्टिरिया और रोगाणों से लड़ने में मदद करते हैं तीन मश्रूम ये बॉड़ी के इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने में मदद करता है मश्रूम के कई किस्म होते हैं और ज्यादातर मश्रूम में और शिद्य गुण मौजूद होते हैं जो शरीर के रोग प्रतिरोधक्षमता को मजबूत करता है चाड़ चाय चाय के शौकिनों के लिए अपने बॉड़ी की इम्यूनिटी बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है ग्रीन टी या ब्लैक टी ये अच्छा श्रोत माना जाता है जो बॉड़ी के इम्यूनिटी लेवल को बढ़ाने में सक्षम होते हैं पाज पालक ये हरी पत्तिदार सबजी एक सूपर फूड है जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने के लिए आविशक विटेमिन और पोशक तत्वों से सम्रिद्ध है इसमें बीटा क्या रोटीन एंटी आक्सिडेंट और विटेमिन सी मौचूद होते हैं जो इम्यूनिटी बूस्टर है तो दोस्तो ये थी हमारी आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ दोस्तो कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक पर सब्सक्राइब जरूर कर लें तैंक यू